हाँ जय हिंद। फिर से आपके लिए बीएसएफ हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल और एएसआई स्टेनो आप लोगों के लिए फिर से वीडियो लेकर के आ गया हूं। पिछले कुछ दिनों से BSF head constable ministerial ASI steno के Exam से रिलेटेड मैं वीडियो लाते रह रहा हूं। और ये जो मैं आंसर की प्रोवाइड किया हूं ना सीआरपीएफ और दिल्ली पुलिस का, आप लोग जब रिक्वेस्ट सेंड करते हैं सिर्फ एक ही बार वहां से रिक्वेस्ट सेंड करिए। उसको मैं फिलहाल अभी कुछ समय बाद मैं उसको हटा दूंगा, वहां से सबके लिए लागू कर दूंगा, कोई उस लिंक से देख सकता है। तो फिलहाल चलिए, आप जैसा थंबनेल पर देख करके आए हैं कि NEGATIVE MARKING रहेगा कि नहीं रहेगा आपका BSF HCM ASI के पेपर में, जो 2023 में आपका 17-18 तारीख को होने जा रहा है, ठीक है। तो आपकी ये स्क्रीन पे चलिए मैं अपना एडमिट कार्ड को दिखा दे रहा हूं। अभी मैं ऑफिशियल पेज पे था, आप चलिए आ जाइए एडमिट कार्ड पे। यहाँ पे देखिए जो मेरा स्क्रीन पे एडमिट कार्ड दिख रहा है, यहाँ पे देखिए नाम यह सब लगा है और मैं इसमें से कुछ चीजें हटा भी दिया हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, मैं आपको एडमिट कार्ड से ही क्लियर कर दे रहा हूँ, पूरा प्रूफ दे करके कि आपका NEGATIVE MARKING होगा कि नहीं होगा। जब मैं इसको नीचे की तरफ स्क्रॉल कर रहा हूँ, यहाँ पे देखिए नीचे की तरफ जब मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए पॉइंट नंबर चल रहा है 1 2 3 4 5 6 7 8। अब यहाँ पे आ जाइए 13 नंबर पे। जैसे ही आप 13 नंबर पे आ रहे हैं, 13 नंबर पे आप खुद पढ़िए, no marks will be deducted for the wrong answer, that is there will be no negative marking. इसका मतलब कोई NEGATIVE MARKING नहीं है। अब क्लियर हो गया जा करके कि आपका इसमें NEGATIVE MARKING नहीं होने वाली है। और तैयारी और दबा के करिए। जो आपका लिमिटेड वाले लोग थे, डिपार्टमेंटल कैंडिडेट थे, उन लोगों का क्या हुआ है, उन लोगों को कितना कट ऑफ बना था, 68 मार्क्स। उसमें जनरल था, कोई ऐसी कैटेगरी नहीं थी, 68 मार्क्स का कट ऑफ बना था। अब 68 उसमें बना था, अब इसमें देखिए कितना बन रहा है, इसमें आपका 88 89 के लगभग जा सकता है। It depends on the intensity of the toughness of the question paper. अब जैसा टफनेस रहेगा उस हिसाब से आप मान के चलिए 100 मार्क्स का है, जितना ज्यादा ज्यादा आप ले सकते हैं, 100 में से 100 ले सकते हैं, 100 लीजिए, जितना हो सकता है उतना ले लीजिए, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्लियर हो गया। तो यह मैं कहा हूँ छोटा सा वीडियो आपको बना के दे दूं, बाकी कोई कमेंट क्वेरी होगा और जा करके जो पेपर आपको दिया हूं इसके प्रीवियस वीडियो अभी रिसेंट वाले वीडियोस में आ जाएगा, उसको जा करके देख लीजिएगा, उसको मैं ऐड कर दूंगा लास्ट स्क्रीन पे। वहां से जा करके वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, जा करके वहां से अपना सॉल्व करिए पेपर को दबा करके। फिर मैं आपसे इसी तरह से मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में। और वीडियो वीडियो को आप शेयर और करना शेयर कर दीजिए, ठीक है। सो फॉर जय हिंद।